विद्यार्थियों, आज हम कक्षा 12 Hindi की पाठ्यपुस्तक अंतरा भाग दो के काव्यखंड के अध्याय पाँच में वर्णित साहित्यकार विष्णु खरे द्वारा रचित रचना, जिसका शीर्षक है एक कम, का अध्ययन करने जा रहे हैं। साहित्यकार विष्णु खरे द्वारा रचित रचना एक कम के बारे में हम चर्चा कर रहे हैं। भारत को सन उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ादी मिली। भारत देश को सन उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ादी मिली। अनेक लोगों ने इसका उपयोग स्वार्थ के लिए किया। कवि कहते हैं कि अनेक लोगों ने आज़ादी प्राप्त होने के पश्चात इसका प्रयोग, इसका उपयोग स्वार्थ सिद्धि के लिए किया और मालामाल हो गए, किंतु जो लोग ईमानदार थे वे और भी ज़्यादा गरीब और भी अधिक लाचार होते चले गए। आस्थावान, ईमानदार और संवेदनशील जनता का आज़ादी से मोह भंग हो गया। ऐसे लोग जो आस्थावान थे, जो ईमानदार थे, जो संवेदनशील थे, इस प्रकार ईमानदार, आस्थावान और संवेदनशील जनता का आज़ादी से मोह भंग हो गया। आपसी विश्वास, भाईचारा और सामूहिकता का स्थान धोखाधड़ी, स्वार्थपरता और आपसी खींचतान ने ले लिया। कवि बताते हैं कि आज़ादी के बाद जो सपना आज़ादी के दीवानों ने एक भारतीय समाज के बारे में देखा था, भारत के लोगों के बारे में देखा था, बहुत सुंदर समाज होगा जहां पर हर प्रकार का आपसी विश्वास होगा, भाईचारा होगा और सामूहिकता का भाव होगा, उसके स्थान पर देखा यह जा रहा है कि धोखाधड़ी, स्वार्थपरता और आपसी खींचतान का भाव अधिक मात्रा में देखा जा रहा है। आपसी विश्वास, भाईचारा और सामूहिकता का स्थान धोखाधड़ी, स्वार्थपरता और आपसी खींचतान ने ले लिया है। कवि इस माहौल में स्वयं को असमर्थ पाता है। उसकी सहानुभूति ईमानदार लोगों के प्रति है। वह उनके जीवन संघर्ष में बाधक भी नहीं बनना चाहता। आइए पढ़ते हैं इस कविता को, जिसका शीर्षक है एक कम। उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद से, उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद से इतने लोगों को इतने तरीकों से आत्मनिर्भर, मालामाल और गतिशील होते देखा है कि अब जब आगे कोई हाथ फैलाता है पच्चीस पैसे एक चाय या दो रोटी के लिए, तो जान लेता हूं मेरे सामने एक ईमानदार आदमी, औरत या बच्चा खड़ा है। मानता हुआ कि हाँ मैं लाचार हूँ, कंगाल या कोढ़ी, या मैं भला चंगा हूँ और कामचोर और एक मामूली धोखेबाज, लेकिन पूरी तरह तुम्हारे संकोच, लज्जा, परेशानी या गुस्से पर आश्रित तुम्हारे सामने बिल्कुल नंगा, निर्लज्ज और निराकांक्षी। मैंने अपने को हटा लिया है हर होड़ से। मैं तुम्हारा विरोधी, प्रतिद्वंदी या हिस्सेदार नहीं। मुझे कुछ देकर या न देकर भी तुम कम से कम एक आदमी से तो निश्चिंत रह सकते हो। इस कविता का वाचन करने के पश्चात आइए अब हम इस कविता का संदर्भ और प्रसंग जानते हैं।
उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद से इतने लोगों को इतने तरीकों से आत्मनिर्भर, मालामाल और गतिशील होते देखा है। इन पंक्तियों का संदर्भ इस प्रकार से है। प्रस्तुत पंक्तियां कवि, रचनाकार, साहित्यकार विष्णु खरे द्वारा रचित कविता एक कम से ली गई है। यह कविता हमारी पाठ्य पुस्तक अंतरा भाग दो में संकलित की गई है। इन पंक्तियों का प्रसंग इस प्रकार से है। देश को आज़ादी मिलने के बाद देश में प्रतिस्पर्धा का दौर चला और लोग एक दूसरे से आगे निकलने की होड़ में लग गए। इसका अनुभव कवि ने किया है। कवि ने स्वार्थपरता, बेईमानी, धोखाधड़ी और भ्रष्टाचार के बल पर धनवान होते हुए लोगों को देखा है। कवि ने देखा है कि बहुत सारे लोग स्वार्थपरता, बेईमानी, धोखाधड़ी और भ्रष्टाचार के बल पर धनवान हो गए हैं। ऐसे लोगों को देखा है, किंतु ऐसे में जब कोई भिखारी उसके सामने, ऐसे में जब कोई भिखारी कवि के सामने हाथ फैलाता है तो कवि समझ जाता है कि वह ईमानदार है। वह जो सामने खड़ा हुआ भिखारी है वह ईमानदार है, लाचार या कामचोर इंसान रहा है जो मेरा प्रतिस्पर्धी नहीं है। कवि कहते हैं कि जो अब ऐसे लोगों का जो जीवन में बहुत अधिक धनवान है, बहुत आगे बढ़ चुके हैं, ऐसे लोगों का अब यह व्यक्ति प्रतिस्पर्धी नहीं है। किंतु ऐसे में जब कोई भिखारी कवि के सामने हाथ फैलाता है तो कवि इस बात को बहुत अच्छी तरह से समझ जाता है कि वह ईमानदार, जो सामने खड़ा भिखारी है वह ईमानदार, लाचार या कामचोर इंसान रहा है और किसी भी प्रकार से वह धनी लोगों का प्रतिस्पर्धी नहीं है। आइए अब हम इन पंक्तियों की व्याख्या देखें। उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद से इतने लोगों को इतने तरीकों से आत्मनिर्भर, मालामाल और गतिशील होते देखा है। आत्मनिर्भर, आइए सबसे पहले कठिन शब्दों के अर्थ जान लेते हैं। आत्मनिर्भर से आशय है स्वावलंबी, स्वयं के द्वारा परिश्रम किए हुए कार्यों से खूब सारा धन अर्जित करना, इस प्रकार की क्षमता उत्पन्न करना, आत्मनिर्भर हो जाना, स्वावलंबी हो जाना। गतिशील, गतिशील से आशय है उन्नति करते हुए, गतिमान रहना प्रगति पथ पर, प्रगति की ओर गतिशील रहते हुए, मालामाल, खूब सारा धन एकत्र कर लेना, खूब सारा धन संपदा से संपन्न हो जाना। उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद से इतने लोगों को इतने तरीकों से कवि इन पंक्तियों के माध्यम से कहते हैं कि देश को आज़ादी सन 1947 में प्राप्त हुई। स्वतंत्रता सेनानियों ने भारत देश के लिए जो सपने देखे थे, भारतीय समाज के बारे में जो सपने देखे थे, वो सपने पूरे किस प्रकार से हो रहे हैं, इनका वर्णन इन पंक्तियों के माध्यम से कवि करता है। कवि कहते हैं कि भारत को सन 1947 में आज़ादी प्राप्त हुई। लोगों को लग रहा था कि अब देश आज़ाद हो गया है, स्वतंत्र हो गया है, हम अपने देश में अपने ढंग से ईमानदारी का जीवन व्यतीत करेंगे, किंतु शीघ्र ही आज़ादी से हमारा मोह भंग हो गया। कवि ने इतने सारे लोगों को, कवि ने इतने लोगों को यानी बहुत सारे लोगों को इतने तरीकों से, कौन-कौन से तरीके हो सकते हैं कवि के अनुसार? कवि बताते हैं कि बहुत सारे लोगों को भ्रष्ट तरीकों से धनवान होते देखा है, आत्मनिर्भर बनते देखा है, मालामाल होते देखा है, गतिशील होते देखा है, प्रगति पथ पर तेजी से आगे बढ़ते हुए देखा है। वह समझ गया कि मालामाल होने और तरक्की करने के लिए व्यक्ति को अव्वल दर्जे का स्वार्थी, चालाक, धोखेबाज और भ्रष्टाचारी होना चाहिए। कवि के अनुसार इतने तरीके, इन तरीकों को कवि इस प्रकार से अभिव्यक्त करता है: स्वार्थी, चालाक, धोखेबाज और भ्रष्टाचारी, इन तरीकों को अपना करके देश की आज़ादी के बाद 1947 के बाद इतने सारे लोग यानी बहुत सारे लोग स्वार्थ, चालाक, चालाकपना, धोखेबाजी और भ्रष्टाचारी का भाव अपना करके आत्मनिर्भर बन गए, मालामाल हो गए और गतिशील होते हुए कवि ने लोगों को देखा है। कवि ने अपने जीवन के अनुभव का अभिव्यक्तिकरण इन पंक्तियों के माध्यम से किया है और कवि कहते हैं कि ऐसे लोग जो स्वार्थी हैं, चालाक हैं, धोखेबाज हैं और भ्रष्टाचारी लोग हैं, ऐसे लोग आत्मनिर्भर हो गए, मालामाल हो गए और गतिशील होते हुए प्रगति पथ पर आगे की ओर अग्रसर हो रहे हैं। कि अब जब कोई आगे कोई हाथ फैलाता है 25 पैसे एक चाय या दो रोटी के लिए, तो जान लेता हूँ मेरे सामने एक ईमानदार आदमी, औरत या बच्चा खड़ा है। हाथ फैलाता है यानी भीख माँगता है। हाथ फैलाने से आशय है भीख माँगता है। इन पंक्तियों के माध्यम से कवि कहते हैं कि अब जब आगे कोई हाथ फैलाता है, कोई भी भिखारी, कोई भी औरत, कोई भी बच्चा, कोई भी वृद्ध अथवा भीख मांगने के लिए आया हुआ कोई भी व्यक्ति जब आगे हाथ फैलाता है, वो माँगता है 25 पैसे दे दो, वो माँगता है एक चाय पिला दो या दो रोटी दे दो, वहाँ, यहाँ पर जो 25 पैसे मांगे जा रहे हैं, इसका आशय यह है कि वह व्यक्ति पूरी तरह से अभावग्रस्त है, उसे धन की बहुत अधिक आवश्यकता है। एक चाय मांगने वाला, दो रोटी मांगने वाला व्यक्ति भूख से पीड़ित है। उसे सबसे पहले अपनी भूख को शांत करना और उस भूख को शांत करने के लिए वह चाय की मांग कर रहा है, वह दो रोटी की मांग कर रहा है। तो कवि जान लेता है, कवि इस बात को बहुत अच्छी तरह से जान लेता है कि उसके सामने खड़ा व्यक्ति एक, उसके सामने जो भी व्यक्ति खड़ा है, जो भिखारी खड़ा है, जो भीख मांगना चाह रहा है, जो चाय के लिए गुहार लगा रहा है, जो रोटी की मांग कर रहा है, जो 25 पैसे की मांग कर रहा है, ऐसा अभावग्रस्त व्यक्ति, ऐसा भूख से तड़पता हुआ व्यक्ति ईमानदार आदमी, औरत या बच्चा खड़ा है, ये इस प्रकार का ही है। उसके सामने जो भी खड़ा है वह ईमानदार है, चाहे वो आदमी हो, औरत हो अथवा बच्चा खड़ा हो। वह जो खड़ा होकर भीख मांग रहा है वह पूरी तरह से ईमानदार है। कवि ये कह रहा है कि 1947 के बाद कि अब जब आगे कोई हाथ फैलाता है, 25 पैसे दे दो, एक चाय पिला दो, दो रोटी दे दो, तो कवि जान लेता है कि उसके सामने एक ईमानदार आदमी खड़ा है, ईमानदार महिला खड़ी है या ईमानदार बच्चा खड़ा है। कवि कहते हैं कि ऐसी स्थिति में जब कोई आदमी, औरत या बच्चा कवि के आगे हाथ फैलाकर भीख मांगता है, 25 पैसे, एक चाय या रोटी की भीख मांगता है, तब उस फैले हुए हाथ को देखकर कवि ये बात समझ जाता है कि यह व्यक्ति अपने जीवन में ईमानदार रहा है, इसने इसने किसी भी प्रकार से बेईमानी का सहारा नहीं लिया, छल कपट का सहारा नहीं लिया, स्वार्थ सिद्धि का इसने प्रयोग नहीं किया और उन गुणों दोषों से स्वयं को नहीं जोड़ सका जो आज उन्नति के लिए या धनी होने के लिए आवश्यक माने जाते हैं। कवि के अनुसार लालच, लोभ, स्वार्थ इत्यादि इस प्रकार के गुण दोष माने गए हैं जो व्यक्ति आज उन्नति करने के लिए या धनी होने के लिए बेहद आवश्यक है। कवि ये मानता है कि जो सामने खड़ा हुआ व्यक्ति है यह ईमानदार है और इसने अपने आप को कभी भी ऐसे गुण और दोष से नहीं जोड़ा। यदि यह भी उन गुण दोषों के साथ जुड़ जाता, लालच, स्वार्थ इत्यादि जिस प्रकार के जो भाव है, स्वार्थ का भाव है, लालच का भाव है, उनके साथ यदि यह व्यक्ति भी जुड़ जाता, बेईमानी के भाव के साथ भी यह व्यक्ति जुड़ जाता, तो यह व्यक्ति भी आज मालामाल होता, यह व्यक्ति भी आज भीख नहीं मांग रहा होता। कि अब जब आगे कोई हाथ फैलाता है 25 पैसे एक चाय या दो रोटी के लिए, तो जान लेता हूँ मेरे सामने एक ईमानदार आदमी, औरत या बच्चा खड़ा है।
मानता हुआ कि हाँ मैं लाचार हूँ, कंगाल या कोढ़ी, या मैं भला चंगा हूँ और कामचोर और एक मामूली धोखेबाज। आइए सबसे पहले कठिन शब्दों के अर्थ देख लेते हैं। लाचार, लाचार से आशय है बेबस होना, कंगाल, कंगाल से आशय है निर्धन होना, कोढ़ी, कोढ़ी से आशय है कोढ़ के रोग से ग्रसित व्यक्ति कोढ़ी कहलाता है। भला चंगा, भला चंगा होने से है स्वस्थ यानी ठीक ठाक स्थिति में काम करने की स्थिति में होना। कामचोर, कामचोर से आशय है जो काम करने में चोरी करे, आलस करे, इस प्रकार से कामचोर, आलसी। धोखेबाज, धोखा देने वाला धोखेबाज। इन पंक्तियों के माध्यम से कवि कहता है कि भीख मांगता हुआ वह व्यक्ति एक प्रकार से यह साबित कर देता है कि वह लाचार, कंगाल या कोढ़ी इसलिए है क्योंकि वह उन हथकंडों से दूर रहा जिनसे आज वह भी धनवान बन जाता। यदि वह उन धन, उन हथकंडों को अपनाता तो वह भी धनवान बन जाता। इसलिए ये भीख मांगता हुआ व्यक्ति, ये भीख मांगता हुआ व्यक्ति इस प्रकार से यह साबित कर देता है और वह ये बात कहता है कि हाँ मैं लाचार हूँ, हाँ मैं कंगाल हूँ, हाँ मैं कोढ़ी हूँ, कि वह लाचार है, वह कंगाल या वह कोढ़ी है। और इसलिए है क्योंकि उसने आज दिन तक देश को आज़ाद होने के बाद से लेकर अब तक वह उन हथकंडों से दूर रहा जिनसे आज धनवान बना जाता है। हो सकता है कि भीख मांगने वाला यह व्यक्ति, या मैं भला चंगा हूं और कामचोर और एक मामूली धोखेबाज, हो सकता है कि भीख मांगने वाला वह व्यक्ति भला चंगा होने पर भी कामचोर हो। ये भला चंगा हो, ये जो सामने खड़ा हुआ व्यक्ति भिखारी है, ये शरीर से भला चंगा दिखता हो, ठीक ठाक दिखता हो, काम करने वाला दिखता हो, लेकिन ये कामचोर है, ये आलसी है। हो सकता है कि भीख मांगने वाला वह व्यक्ति भला चंगा होने पर भी कामचोर, आलसी या मामूली धोखेबाज रहा हो। एक मामूली धोखेबाज भी वह व्यक्ति हो सकता है, इसलिए आज वह भीख मांग रहा है, अन्यथा वह भी उन आदमियों की तरह धनवान हो गया होता जो स्वतंत्रता के बाद फले फूले हैं। इन पंक्तियों का विशेष इस प्रकार से है। आज़ादी के बाद देश में भ्रष्टाचार, बेईमानी में बढ़ोतरी हुई है। कवि कहते हैं कि आज़ादी के बाद देश में भ्रष्टाचार में बढ़ोतरी हुई है और बेईमानी में भी बढ़ोतरी हुई है। इस सत्य की व्यंग्यात्मक लहजे में कवि ने अभिव्यक्ति दी है। इन पंक्तियों में, इस, इस, इस कविता में इसी सत्य की व्यंग्यात्मक लहजे में कवि ने अभिव्यक्ति दी है। इसकी भाषा सहज है, सरल है और प्रवाहपूर्ण है। यह रचना मुक्त छंद में लिखी गई है। हाथ फैलाना मुहावरे का सफल प्रयोग किया। हाथ फैलाना मानी भीख मांगना।
व्यंग्यात्मक शैली का इसमें प्रयोग किया गया है। अगली पंक्तियां इस प्रकार से हैं, लेकिन पूरी तरह तुम्हारे संकोच, लज्जा, परेशानी या गुस्से पर आश्रित तुम्हारे सामने बिल्कुल नंगा, निर्लज्ज और निराकांक्षी मैंने अपने को हटा लिया है हर होड़ से। आश्रित, आश्रित से आशय है निर्भर होना, निराकांक्षी, निराकांक्षी से बिना किसी आकांक्षा के, निराकांक्षी कोई आकांक्षा नहीं रखना, बिना किसी आकांक्षा के। होड़, होड़ से आशय है प्रतिस्पर्धा, किसी भी प्रकार की प्रतिस्पर्धा, होड़ प्रतिस्पर्धा। और निर्लज्ज, निर्लज्ज से आशय है लज्जा रहित, जिसको किसी प्रकार की कोई लज्जा का भाव, भाव नहीं आए वह निर्लज्ज कहलाता है। इन पंक्तियों का प्रसंग इस प्रकार से है, देश की आज़ादी के बाद, स्वतंत्रता के बाद कई लोगों को कवि ने बेईमानी, धोखाधड़ी, भ्रष्टाचार और अनैतिक तरीकों के बल पर धनवान बनते देखा है। आज भीख मांगता हुआ व्यक्ति वही है जो इन गुणों दोषों से युक्त नहीं है। इस गला काट प्रतिस्पर्धा में प्रत्येक व्यक्ति दूसरे से आशंकित है। ऐसी स्थिति में भीख मांगने वाला व्यक्ति इस बात का आश्वासन देता है, वह बाकी और लोगों को आश्वस्त करता है कि वह लाचार है और किसी भी प्रतिद्वंदी या प्रतिस्पर्धा में वह शामिल नहीं है। अब इन पंक्तियों की व्याख्या देखते हैं। लेकिन पूरी तरह तुम्हारे संकोच, लज्जा, परेशानी या गुस्से पर आश्रित तुम्हारे सामने बिल्कुल नंगा, निर्लज्ज और निराकांक्षी मैंने अपने को हटा लिया है हर होड़ से। इन पंक्तियों के माध्यम से कवि विष्णु खरे कहते हैं कि हाथ फैलाकर भीख मांगने वाला व्यक्ति इस बात की घोषणा कर रहा है, लेकिन पूरी तरह तुम्हारे संकोच, लज्जा, परेशानी या गुस्से पर आश्रित इस बात की घोषणा कर रहा है कि वह पूरी तरह से लाचार है। किसी के सामने हाथ फैलाने में उसे कोई लज्जा संकोच नहीं है, किसी प्रकार का संकोच नहीं है। वो भीख मांग रहा है, उसे किसी प्रकार का संकोच नहीं है, नहीं उसे कोई लज्जा का भाव उसके, उसको महसूस हो रहा है। वह पूरी तरह दूसरों पर आश्रित है और दूसरों के गुस्स, दूसरे उसको भीख देते समय उसके ऊपर गुस्सा भी कर सकते हैं, वह उनके गुस्से पर भी पूरी तरह से गुस्से को भी वह सहन कर जाता है। उसकी कोई आकांक्षा भी नहीं है, वह पूरी तरह से निर्लज्ज है, वह नंगा है, निर्लज्ज है और निराकांक्षी है। किसी भी प्रकार का लज्जा का भाव वह महसूस नहीं करता। पूरी तरह से वह अपने आप को नंगा महसूस करता है। जिसके पास कुछ नहीं हो पहनने के लिए, जिसके पास किसी भी प्रकार का कोई धन इत्यादि नहीं हो, वस्त्र इत्यादि नहीं हो, नंगा और निर्लज्ज, लज्जा, लज्जा से रहित भी अपने आप को मानता है और निराकांक्षी, किसी भी प्रकार की आकांक्षा उसने अपने मन में नहीं पाल रखी है, उसकी कोई आकांक्षा भी नहीं है, वह किसी का विरोधी, प्रतिद्वंदी या प्रतिस्पर्धी नहीं है। तुम्हारे सामने बिल्कुल नंगा, निर्लज्ज और निराकांक्षी वह व्यक्ति है जो भीख मांग रहा है।
मैंने अपने आप को हटा लिया है हर होड़ से। और वह भिखारी इस बात की भी घोषणा करता है, इस बात के लिए भी कहता है कि उसने अपने आप को हर हर होड़ से, हर प्रतिस्पर्धा से हटा लिया है। संसार में सब एक दूसरे से आगे निकलने की होड़ में लगे हुए हैं, किंतु उस भिखारी ने कम से कम स्वयं को इस होड़ से अलग कर लिया है और प्रतिस्पर्धा से स्वयं को अलग कर लिया है। प्रत्येक व्यक्ति चाहता है कि वह अपने जीवन में उन्नति करे, काम करते हुए जीवन में उन्नति पथ पर आगे बढ़े, लेकिन भिखारी ने अपने आप को इस प्रतिस्पर्धा से अलग कर लिया है। लेकिन पूरी तरह तुम्हारे संकोच, लज्जा, परेशानी या गुस्से पर आश्रित तुम्हारे सामने बिल्कुल नंगा, निर्लज्ज और निराकांक्षी मैंने अपने को हटा लिया है हर होड़ से। मैं तुम्हारा विरोधी, प्रतिद्वंदी या हिस्सेदार नहीं। मुझे कुछ देकर या न देकर भी तुम कम से कम एक आदमी से तो निश्चिंत रह सकते हो। प्रतिद्वंदी, प्रतिद्वंदी से आशय है विपक्षी। निश्चिंत, निश्चिंत रहना, तुम एक आदमी से तो निश्चिंत रह सकते हो, यानी बिना किसी चिंता के रहना, चिंता रहित हो जाना। इन पंक्तियों की व्याख्या इस प्रकार से देखते हैं। मैं तुम्हारा विरोधी, प्रतिद्वंदी या हिस्सेदार नहीं। वह जो भीख मांगने वाला व्यक्ति है वह कहता है कि मैं तुम्हारा किसी प्रकार से विरोधी नहीं हूं, किसी प्रकार से तुम्हारा प्रतिद्वंदी भी नहीं हूं, किसी प्रकार से तुम्हारा हिस्सेदार भी नहीं हूं। मुझे कुछ देकर या न देकर भी तुम चाहो तो मुझे तुम भिक्षा के रूप में कुछ दे दो, मुझे वस्त्र दे दो, मेरी भूख मिटाने के लिए मुझे चाय पिला दो, मुझे खाना दे दो, मुझको कुछ धन दे दो, मुझको कुछ अन्न दे दो। इस प्रकार से कम से कम एक आदमी से तो तुम निश्चिंत रह सकते हो। मुझको कुछ भी दे करके, मेरे अभावों की थोड़ी बहुत पूर्ति करके, मुझे थोड़ा सा धन दे करके, मुझे थोड़ा सा भोजन दे करके तुम अपने आप को निश्चिंत कर सकते हो एक आदमी की ओर से तो कम से कम कि यह व्यक्ति तो तुम्हारे साथ गला काट प्रतिस्पर्धा में शामिल नहीं है। कवि कहते हैं कि अपने फैलाए हुए हाथ से वह, यानी वह भिखारी हमें आश्वस्त कर रहा है कि वह भिखारी पूरी तरह हमारी कृपा पर ही आश्रित है, हमारे बराबर का नहीं है, हमसे होड़ नहीं कर रहा है। वो किसी, वो कहता है कि मैं तुम्हारा विरोधी, प्रतिद्वंदी या हिस्सेदार नहीं हूं, मुझे कुछ देकर या न देकर भी तुम कम से कम एक आदमी से तो निश्चिंत रह सकते हो। हमसे होड़ नहीं कर रहा है और हम उसकी तरफ से निश्चिंत रह सकते हैं। कम से कम एक व्यक्ति तो ऐसा है जो इस प्रतिद्वंदिता भरे युग में, इस गलाकाट प्रतिस्पर्धा के युग में हमारा प्रतिद्वंदी नहीं है। भले ही हम उसे कुछ दें या न दें, फिर भी वह हमारा प्रतिद्वंदी नहीं है। वह हमसे केवल थोड़ा सा धन चाहता है, थोड़े से सिक्के चाहता है और अपनी पेट की भूख मिटाने के लिए चाय चाहता है, कुछ रोटी चाहता है, कुछ भोजन चाहता है, कुछ खाना चाहता है। और साथ ही साथ वह यह भी घोषणा करता है कि वह मालामाल होने की कतार में नहीं खड़ा है, वह किसी भी प्रकार की स्पर्धा में शामिल नहीं है। और वह यह भी कहता है कि एक व्यक्ति की तरफ से तो तुम निश्चिंत हो सकते हो कि वह व्यक्ति तुम्हारे साथ किसी प्रकार की होड़ में शामिल नहीं है, किसी प्रकार की प्रतिस्पर्धा में शामिल नहीं है। कम से कम एक आदमी से तो तुम निश्चिंत हो सकते हो।
इन पंक्तियों का विशेष इस प्रकार से है, स्वतंत्रता के बाद के भारतीय समाज में हर व्यक्ति दूसरे को अपना प्रतिद्वंदी मानकर उससे आगे निकलना चाहता है। हर व्यक्ति अभी वर्तमान स्थितियों में गलाकाट प्रतिस्पर्धा करते हुए आगे बढ़ कर के खूब मालामाल होना चाहता है, खूब धन अर्जन करना चाहता है, खूब संपत्ति और माल एकत्र करते हुए धन बल और बाहुबल से अपने आप को बहुत अधिक संपन्न करना चाहता है और धनवान बनने की होड़ में लगा हुआ है। अनुचित तरीके से अपनाकर धन कमाने में असमर्थ व्यक्ति ही आज भिखारी है। वही व्यक्ति भिखारी है जिसने धन कमाने में अपना किसी प्रकार का बुद्धिबल नहीं लगाया, किसी प्रकार से उसने अपने जीवन में किसी भी प्रकार से कपट, बेईमानी, स्वार्थ सिद्धि का भाव नहीं रखा। इसीलिए आज वो दीनहीन है, वह कंगाल स्थिति में और भीख मांगने के लिए वह मजबूर है, वह भिखारी है। भारतीय समाज में प्रचलित गलाकाट प्रतिस्पर्धा और बेईमानी पर कवि ने बहुत ही गहरा व्यंग किया है। भाषा सरल है, सहज है और प्रवाहपूर्ण है। मुक्त छंद का प्रयोग इसमें किया गया है। नंगा, निर्लज्ज और निराकांक्षी में अनुप्रास अलंकार है। नंगा में नए वर्ण, निर्लज्ज में नए वर्ण और निराकार में नए वर्ण की आवृत्ति हुई है। एक ही वर्ण की जब बार बार आवृत्ति हो तो उसमें हमें अनुप्रास अलंकार का सौंदर्य दिखाई पड़ता है। प्रिय विद्यार्थियों, आज हमने अध्याय पाँच साहित्यकार विष्णु खरे द्वारा रचित रचना जिसका शीर्षक है एक कम का अध्ययन किया है। अगले वीडियो में हम साहित्यकार कवि विष्णु खरे द्वारा रचित रचना जिसका शीर्षक है सत्य से संबंधित वीडियो लेकर शीघ्र ही आपके समक्ष उपस्थित होंगे। तब तक नमस्कार।